कुछ दन पहला ही 12 मैं नों अम्री स्थार दे रेल्वे स्टेशन दे बिलकुई नजदी ग्रेंड होटल जित्थे के काफी महिन्या तो 60 फुट डूंगा टोया होटल मालका वलों फुट्टया ग्या सी जिसे करके आलेदवाले दे रहाइशी इलाके दे विच काफी वड़ा फुर बाविस्ता विखन नों मिले आते 12 मैं नों इस टोय दे करके आलेदवाले दे रहाइशी इलाके दे कई मकान डेक पे अते कई करांदे विच वड़िया ते मोटिया दरारा पैगिया इस टोय लाव इक रेस्ट्रोरेंट वी जमीन दोज हो गया। इस सारे कटना करम तो बाद प्रशासन दा रोल बहुत ही नकरात्मक नजर आया क्यूंकि इस मौके ना ही नकरने कम वते ना ही कोई डिजास्टर मेंडमेंट दा कर्मचारी जाद कारी मौके ते पहुंचया। इसका के लाका नवासियां देविच काफी गुछ से दा महलवी विखन नू मिल रहा सी। कुछ बहुत कुछ डिमॉलिस हो रहा है और यह नहीं पता लग रहा है कि होया कि है। अशी थे आये, साधी टीम आई, सब तो बटी गल है कि देखो एक होटल बन रहा सी। होटल बनाऊन वास्ते है, इथे बेस्मेंट वास्ते है तकरिबन साथ फिट दा खड़ाख हो देया होया सी। सिक्स्टी फिट डेफ्ट सी गा। और वो काफे चीरतों उसे तरीके देनाल चलदा सी। और उस दिन एक होटल दा ग्रेंड होटल दा एक हिशा वो दे विच डिग पया। दूसरा तकरिबन 10 करादे विच पर्मानेंट तुसी देखोगे दरारा गई और 5-6 करादे विच तो देखो एस तरीके दा डेमेज हो गया है कि जेकर उदों कोई हुंदा उथ है तो सिदा 60 फिट थल्ले चले जाना सी। दूसरी गल है कि एस एरिये नूँ एक किया जा रहा है कि एक कमर्शियल एरिया है तुसी सारे देखो यह पार्क है यह सारे मकान बने हुए ने एक किसे भी कनून देता है एस मुल्क दे विच ऐसा कोई कनून नहीं है जो कह सके कि यह कमर्शियल एरिया है ठीक है मेन सड़क किविंश रोड है सडग दे दुमें पासे दुकाना बन सकते लेकिन एक कंप्लीट ली रइंटेंशिया एरिया है इस साठ फीट दा तुशी देखो गिए ट्रेंच मकसद इसी का कि ये सारे मकान थल ले चले जाएं चाहिए बाद देबिच इस जड़ी जमीन है जो मकाना दी जड़ी जमीन है, पलोट है, वो भी वो कब्जे कर लें जी, एही मकसद सीगा जी, शिरफ ता सिरफ एही मकसद है, सेकेंड चीज देखो, सेकेंड चीज देविच की है, कि ए सारा कुछ फॉलिटकल माफिया दे, निगरानी देविच होया है, उना दे संरक्षन कि पिछले दस सालां देविच होया है, पिछले दस सालां देविच जो सरकार रही है, कांग्रेस पलस अकाली, यहान सारे लीड़राँने सारा कुछ मिल के कराया है, कारण तुछी देखोगे, कि जदो तो एक कटना वापरी है, ना अतकर प्रसंदा कोई अधिकारी आया है, नहीं प्रसासंदा कोई अधिकारी आया है कोई नहीं आया इते वेखण मास क्योंकि सारयां दिये देविच मिली पुगत सीगी एस करके कोई आ नहीं रहा है वोया की है ए आज देखो जा रहा है सीगे हाई कूट जा रहा है सी रीट पाउंड वास्त मैं उस टाइम भी आया मेरे आउन तो पहला मेरी टीम आ गई सीगी फिर मैं रात दे टाइम दुबारा आया फिर एक दिन होर जदो मैंनों पता लगया कि यह पार्क देविच सारे बैठे पहने तो मैं फिर आया तो देखो एना दी जो हालत है वो बहुत ही खराब है एना करांदी रिपेयर हुन हो नहीं सकती है तो दो एदेविच एस्पेक्ट ने एक ता एस्पेक्ट हो गया कि जो मकान डेमेज होने वो कौन ठीक कराएगा क्योंको रिपेयर हो देविच नहीं हो सकता है ठीक है वो नमे सिर्वें बढ़ाना पूपा दूसरा अस्पेक्ट यह है कि वो अनुमति किसने दिती 60 फिट ट्रेंच बढ़ाऊं दी कागजा देविचे कहा जा रहा है कि 60 फिट दी था वो चलो 40 फिट दी परमिशन सेगी 40 फिट दा परमिशन भी कोई भी अधिकारी नहीं सकता है एक कनून नहीं है कि रेजिडनेंशियल एडेविचि तुसीं बाउन वाजते 40 फिट ट्रेमिशन दो इत्ते बैसमेंट बन ही नहीं सकता है एस एरिय दुसी में बन ही सकता है और रहूंड सारासर कॉराप्षन है और माफिया प्रस्ती है उस हिसाब देना ले दिता हुया है और मैंनू दस्या गया कि ये 2019 दे वीचे दिता गया शी लेकिन एच सारा कुछ होया है माफिया एड्मिस्टेशन त्या पॉलिटिक्स दे उना दे एलाइंस देना एक बहुत ही इना ने एक वो बना लिया शी एक ए प्रचन वाला नहीं है मैं मांजोग चीफ पिनिस्टर साफ देना अलगल किती है और सनुपूरी उमीद है सनुपरोसा दिलवाया है चीफ पिनिस्टर साफ ने कि एना वास्ते सारा कुछ हो किता जाओगा और सेकेंड चीज़ देखो एक जो एफायर होया वो भी एफायर मे दर्जिकरवाया जो तो मैं आया सी तो बारे वह थे के फायर नहीं होया सी पुलिस भी थे खड़ी सी पुलिस ने एक या कि कार्परेशन वाली आनुए शी बुला बुला के ठक गए तो कार्परेशन दा कोई आया नूँ रेस्क्वी वास्ते जरूर आना चाहिदा सी जो इंपॉर्टेंट एसपेक्ट है कि जो एक घर ने कि अशी हाई कोट जवागे अशी सारे जान दे हां कि जेकर ए अबुला जान गे तो दूसरी पार्टी देखो ज्जादा जबर्दस्ट के कनूनी लिडाई जे बीचे ते एक कनून दे चक्कर दे बीचे पे जान गे इ इंक्वारी अफिसर बहुत ही सौफ्ट ने तो जो माफिया वाले देविच लगे होई ने उना दे काफी निजदी की ने जी मैं इस परस्ट बोलना चूंगा इना किसे न वहीं तुसी पूछ लो वो सराती है सारे रो रहे सिगे कि जैस अफसर ने इंक्वारी दिती गई है व क्यों जने हलातां दे वीच एना दे जिंदगी वीर वार तो लेके आज मंगल वार हो गया एना दे जिंदगी गुजर रही है कोई पुछन वाला नहीं है लेकिन एस चीज नूँ असी बतोरे मिले जो मेरा फर्ज बंदा है क्योंकि ये सारे मेरे भोटर ने जी एदे उते क कोई राजनिती नहीं करनी है मैं पहला ही कह दिता है कि राजनिती नहीं करनी है लेकिन एना नूँ कमपनसेशन तुरंत मिलना चाहिदा है और कमपनसेशन भी देखो मकान नवे शिर्यों बढ़ाऊना और उदो तेके रहनगे किते सारा एरेंजमेंट करना एस तो अलावा जना ने गलती किती है वो गलती नहीं है तो गलती तो देखो वो बहुत बड़ी सजेश सिगी कि एस सारे एरिये नूँ कमर्शियल बना लेना सी तुसी देखो माल रोड टोटल कमर्शियल बन गया ग्रीन एवन्यू कमर्शियल बन रहे हैं जो अम्रिज सर सिफ्तिदा यह सारा एरिया जड़ाँ सीगा इस एरिया नो समेध पार्क कमर्शियल बणाऊंदा इनाने एक तरीका लफ लेपा जी कि एक ट्रेंच खोद के छड़ दो आज भी जह कर मी पैज आ ढगी है तो यह सारा एर्या कमट बैज के चले जाने है लेकिन ए कि रहने नहीं चलना है हुना मादी पाटिदी, कर अगी है जो नुक्सान हो गया वो गया और उस दी परपाई भी होगी और जो मुवाबजा इना नू मिलना चाहिदा है वो मुवाबजा वास दाशी लड़ाई लड़ांगे और ये लड़ाई एना दी नहीं है मेरी लड़ाई है इना ने मेनू MLA बनाये हैं ये लड़ाई चाहिए अमरी सब तो गोर्पिर सिंग्दी रिपोर्ट पांजाब ठुडे